नियूज अफ्टेट्स चॉइसनेस्ट के बिसे सकारी करम में आपका शुवागत है आज 22 तारीक है यह प्रिल का मैना भी है और बंगाल में लेशन चल भी रही जाकन के लेशन खतम हो गया और सबसे बड़ी बात है कि देश में वहां मारी चालू हो चुकी है अब जहां दिखिएगा नियू सन खोलने से सोचल मीडिया खोलने से लाश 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 और मौते तो समय बहुत खराब है आप सभी से निवेदन है कि आप लोग घर में रहें सुरक्षित रहें फिर सुवस्त भी रहें एक कहावत हम लोग सुने हैं जिन्दे की में बहुत बार मौका का फायदा उठाना पिसी मौके का फायदा से एक सची घटना सामने आई है जब पुरी जाडखन अर्थाद राची महा मारी के चपेड में आ चुकी है डेली लास निकल रही है हर घर से हॉस्पिटल्स फूल हो गई है रसमसान घाट भरे पड़े उसी भारत सरकार के कमपनी है गेल इंडिया लिमिटेट इनको इतनी जल्दी है कि ये महा मारी में ग्रामिन एरिया में मतलब जो सीडूल एरिया होते जाड़कन में उसमें जाकर बिना किसी के पर्मिशन में जहां आदमी तरस्त है अपने जान मचने लगा हुआ जबरन घर खाली करवा के घट तोड़के गैस पैपलान बिछा रहा है और ये मेरा कहना नहीं है ग्रामिनों का कहना भी है ग्रामिनों का तजबीर हमारे पास आया है ग्रामिनों ने इसको रोकने के लिए अपना पहाड़ी जहना भी गाड़ा है तो ग्रामिनों ने अपना निवेदन दिया DC को, SDO को, CEO को सबको निवेदन दिया कि बस अभी का जो समय है इस समय में ये सब चीज नहीं होनी चाहिए ये दूसरी बात है कि हमें नोटिस नहीं मिला है और जिसे नोटिस मिला पुर्वज का नाम से आया हुआ है मतलब हर जगा छल कपट इस दुनिया में दिख रहा है जहां जार्खन की राजी सहर, कैपिटल अपना जिंदे की जीने के लिए हर सास के लिए जंग लड़ रही है वही गैल इंडिया करुमचारी और ठेकेदार अपने मनसुब को पूरा करने के लिए इससे अच्छा समय का इससे अच्छा समय के मतलब क्या बोले इतना दिल से हम क्या बोले इसको उनके लिए अच्छा golden समय है कि इस सच समय हमको नहीं मिलेगा जहां ग्रामीन, राची, वासी, प्रशासन, सरकार, प्रिसान है हम तोड़ के अपना काम कर ले सरम किजिए इंडिया कमपनी वालो आपने जारखन जो सिडू ले रही है इसमें ग्राम सबा का आपने पर्मिशन नहीं लिया आपने रईयोतों से बात नहीं किया नोटीस रिसीबिंग नहीं करवाया आपने मीटिंग नहीं किया आपने करुना वाइरस जैसे महामारी बिमारी में जहां हर घर से लास निकल रही है आप क्या किये इसी मौकर का फाइदा उठा कर घर तोड़के अपने लाइन बिछारे ये गलत बात है ग्रेल इंडिय कंपनी वालो आप समझ जाओने तो मिडिये ट्राइल होगा और जाडखन की जो जनता है वो भी आपको नहीं छोड़ेगी